हे गाइस, वार्निंग, देखिए ये वीडियो में मैं आपको कुछ खरीदने बेचने के लिए नहीं बता रहा हूँ, केवल मैं आपको कुछ सिखाने के लिए बताना चाहता हूँ कि कैसे एक छोटा सा स्टॉक 0.35 केवल 35 पैसे का शेयर, अगर आप चाहो तो एक रुपये में 3-4 शेयर भी खरीद सकते हो, है कि नहीं? छोटे छोटे स्टॉक्स होते हैं भाई, केवल 35 मतलब पैसे बोल दो, पैसे चलेगा ना, 35 पैसे का शेयर, रुपए भी नहीं था, एक रुपये भी नहीं था, लगभग 50 से साठ हज़ार परसेंट का रिटर्न दिया, वो भी केवल मतलब 2-3 सालों के अंदर, दो ढाई सालों के अंदर। आप सोच सकते हो कि पेनी स्टॉक्स के ऊपर कितना ज़्यादा पोटेंशियल होता है। आप कोई भी स्टॉक को खरीद लो, इतना बड़ा रिटर्न नहीं देता, लेकिन इतना बड़ा आपको जब रिटर्न, तो देखिए जितना बड़ा रिटर्न होता है, देखो रिटर्न और आपको पता ही है कि कभी-कभी आपको लॉस भी देखने को मिलता है, क्योंकि operator होते हैं। जब इतना बड़ा रिटर्न अगर कोई स्टॉक्स दे देता है तो याद रखो कि कुछ ना कुछ तो उस कंपनी में झोल होगा, क्योंकि भाई सेबी तो ऐसे बैठी हुई है नहीं, है कि नहीं है? तो जहाज़ तो ज़रूर चलता है, लेकिन कुछ कुछ क्या होता है ना कि operator लोग कंपनी को ऑपरेट करते हैं और उसको खींच खींच के इतना ऊपर लेके जाते हैं, इतना ऊपर लेके जाते हैं, मैं आपको बताऊंगा कि लगभग जितने भी स्टॉक Market में लोग होते हैं सभी का ध्यान उधर ही जाए। और जब सभी लोग देखो माल खरीदने की कोशिश करेंगे लेकिन मिलेगा किसी को नहीं। समझने की कोशिश कीजिए, यही नॉलेज देने के लिए मैं यहाँ पर आपको बुलाया हूँ। मिलेगा किसी को नहीं, आप कोशिश करते करते थक जाओगे लेकिन मिलने वाला नहीं है। लेकिन हाँ, एक दिन आएगा जो दिन आपको वो स्टॉक मिलेगा, आप बाय करोगे और आपको मिल जाएगा, मतलब वो दिन अच्छा होगा आपके लिए। आपको ऐसा लगेगा क्योंकि भाई आपको फील होगा कि भाई मुझे वो स्टॉक मिल गया, लेकिन वो स्टॉक आपको मिला नहीं है, आप फंस चुके हो वहाँ पर। देखो सर्किट से सर्किट से स्टॉक जा रहा था, नहीं मिला, हाई पे यहाँ पर आपको देखने को मिला। क्यों? क्योंकि यहाँ पर माल बेचा गया, इस वजह से आपको देखने को मिला। और माल बेचा गया तो खरीदने वाले भी तो चाहिए, तो आप लोग खरीदने के लिए तैयार थे, तो operator ने अपना पैसा निकाल लिया प्रॉफिट के साथ, आप तो फंस गए। अब उसके बाद स्टॉक देखो वॉल्यूम कम हो जाएगा क्योंकि पैसे कम हो जाएगा वहाँ पर, तो stock lower circuit lower circuit मारना स्टार्ट कर देगा, अब सारा लोगों का पैसा बर्बाद हो जाएगा, याद रखो। तो ये कहीं कहीं operator लोग बहुत गंदी तरीके से ऑपरेट करते हैं और लोगों का पैसा ले लेते हैं। यहाँ पर ये देखो, कंपनी का शेयर का प्राइस केवल 35 पैसे से स्टार्ट हुआ था और कहाँ तक गया था, लगभग 205 रुपये तक गया था। मतलब इसने 58,000% का रिटर्न दिया, देख लो। मतलब 2019 2020 मतलब एक दो सालों के अंदर ये कंपनी ने इतना बड़ा रिटर्न दिया, यहाँ पर देख लो। लेकिन ये स्टॉक देखोगे तो केवल ऊपर ही जाता था, केवल ऊपर ही जाता था। अब देखो जिसको रिटर्न मिलेगा वो तो बेचेगा नहीं। अब ये स्टॉक लगभग देखो फ्लोमिक ग्लोबल लॉजिस्टिक कंपनी का नाम देख लो, पहले कंपनी का नाम देख लेते हैं। देखो केवल बीएसई में है और बहुत सारे ऐसे स्टॉक होते हैं जो कि एक्स ग्रुप के होते हैं, तो एक्स ग्रुप से दूर रहने की कोशिश कीजिएगा।
एक्स ग्रुप से, सही है। अब ये कंपनी अब देखोगे तो लगभग अब ये लोअर सर्किट में आ चुका है, पिछले पाँच दिनों से अठारह परसेंट का लॉस है, सही है। यहाँ पर अभी अभी ये लोअर सर्किट हुआ है तो मतलब अभी बाईस परसेंट का लॉस है। अब जितने लोगों ने भी माल खरीदा होगा उनको बहुत तगड़ा नुकसान देखने को मिलने वाला है, बहुत तगड़ा, क्योंकि भाई ये कहाँ जाकर रुकेगा नहीं रुकेगा बोलना मुश्किल है। सौ दो सौ करोड़ का ही Market कैप है कंपनी का, बस उतना ही, कुछ ज़्यादा खास है नहीं। और प्रमोटर्स के पास भी ज़्यादा माल नहीं है। अगर देखो कंपनी इतना कमाल करके दिखा रही है भाई, साठ हज़ार परसेंट का रिटर्न निकाल के दिखा रही है, प्रमोटर्स के पास ज़्यादा रिटर्न ये होना चाहिए था ना हिस्सेदारी, तो प्रमोटर्स के पास केवल ट्वेंटी सेवन परसेंट है, बाकी सारा माल जो बच्चा खुचा है वो लगभग पब्लिक के पास है। मतलब यहाँ पर जो थोड़े बहुत प्रमोटर्स प्रमोटर्स हुए हैं और जो लगभग मैं आपको बोलूँगा operator operator हो गए, तो कुछ लोगों ने ऑपरेट किया होगा, इसी वजह से स्टॉक यहाँ तक पहुँच गया। ज़्यादा कंपनी बड़ी भी नहीं है, केवल सौ दो सौ करोड़ का Market कैप है, तो इतना ज़्यादा रिटर्न कैसे दे सकती है कंपनी यहाँ पर, सोच लो। लेकिन दो शॉकिंग न्यूज़ है यहाँ पर, अगर देखोगे तो यहाँ पर जब आप फंडामेंटली चेक करोगे तो इंट्रिंसिक वैल्यू तो ऐसे भी नहीं दिखाना चाहिए कंपनी का। यहाँ पर बताया जा रहा है रिटर्न वर्सेस एफडी रेट, ये बताया जा रहा है कि एफडी रेट से कम रिटर्न देता है। क्या बता रहा है ये रॉन्ग है मेरे हिसाब से, क्या बता रहा है ये लाइन तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है, आप एक बार पढ़ लो उसके बाद मुझे बताइएगा। कंपनी बोल रही है एफडी से ज़्यादा अच्छा रिटर्न नहीं दे रही है मेरे हिसाब से, लेकिन कंपनी ने जिस हिसाब से रिटर्न दिया बहुत अच्छा है तब तो कंपनी यहाँ पर देख सकते हैं डिविडेंड नहीं दे रहा। वैसे भी डिविडेंड की क्या जरूरत है जो लगभग यहाँ पर हज़ारों परसेंट का रिटर्न निकाल के दे रहा। कंपनी का यहाँ पर देखोगे मानना है यहाँ पर टिकर टेक वेबसाइट में कि लगभग ये स्टॉक अभी भी एंट्री करने लायक है, पहली चीज़ अभी भी ये स्टॉक ओवरबॉट जोन में नहीं हुआ है। दूसरी चीज़ यहाँ पर बताया जा रहा है कि लगभग A S M G S M group में ये स्टॉक नहीं है, मतलब सेबी के अंडर ये स्टॉक देखने को अभी भी नहीं है, सोच लो अभी भी ये स्टॉक सेबी के अंडर नहीं है। लेकिन फिर भी मैं आपको बोलूँगा कि देखो ये स्टॉक इतना ज़्यादा ऊपर गया है, लेकिन हम क्या है प्रॉब्लम क्या है कि हम प्रॉफिट नहीं बुक कर पा रहे हैं। प्रॉफिट नहीं बुक कर पाओगे तो फिर काहे का मतलब मल्टी बैगर बोलना है कि नहीं है। इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ कि कुछ जिसके Market कैप थोड़े बड़े होते हैं, थोड़े बड़े होते हैं, उनमें निवेश करने की कोशिश करेंगे। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, देखो एक और स्टॉक था जो उसी तरीके से बहुत मल्टी बैगर रिटर्न दे रहा था, देखो बहुत बहुत बड़ा मल्टी बैगर रिटर्न दे रहा था। अगर आप अभी देखोगे तो लगभग ये स्टॉक गिरना स्टार्ट हो चुका है और एक महीने में ये स्टॉक थर्टी वन परसेंट गिर चुका है। अब कितना गिरेगा बोलना मुश्किल है, कितना गिरेगा बोलना मुश्किल है, लेकिन हाँ इसने भी लगभग अगर देखोगे पूरे एक साल में तो लगभग बीस हज़ार परसेंट का रिटर्न देने की कोशिश किया, बीस हज़ार परसेंट ऊपर में देख सकते हैं, है कि नहीं है? यहाँ पर देखिएगा बीस हज़ार परसेंट अगर हम गिरावट को हटा देते हैं तो इतना ज़्यादा। तो देखो मेरे हिसाब से मैं, मेरा मानना है कि पेनी स्टॉक्स में अगर आप पैसे लगाते हो तो बिल्कुल छोटे-छोटे पैसे लगाइए, और पेनी स्टॉक्स खरीदना भी ज़रूरी होता है, लेकिन जितना आप ज़्यादा खरीदते हो उससे ज़्यादा अच्छा आपको रिसर्च करना पड़ेगा। याद रखो आप जितना बड़ा पैसा डालोगे पेनी स्टॉक्स में उतना बड़ा आपको रिसर्च करना पड़ेगा, तभी आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपको बेनिफिट हो पाएगा, नहीं तो लॉस होगा। याद रखिएगा अगर हंड्रेड पेनी स्टॉक्स पे अगर आप रिसर्च करते हो तो उसमें से पचास तो ऐसी कंपनी होती है जिनका नाम और निशान मिट जाता है, और कुछ लगभग तीस ऐसी कंपनी होती है जो अपने प्राइस के अप डाउन अप डाउन या लॉस में ही ट्रेड करते रहते हैं, और इसमें से कुछ कंपनी ऊपर नीचे भी हो जाती है, और केवल चार से पाँच कंपनी है जो लगभग रियल में मल्टी बैगर बन पाती है।
याद रखो केवल पाँच कंपनी, मतलब सौ में से केवल फाइव परसेंट ही प्रोबेबिलिटी है कि आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं। तो पेनी स्टॉक्स में सारा पैसा ना लगाए। कुछ लोगों का मानना है, बोलते हैं सर मैंने आपने बोला था ये स्टॉक्स में सारा पैसा लगा दिया, तो पेनी स्टॉक्स छोटे ही छोटे प्राइस ही डिजर्व करते हैं। बड़ा पैसा लगाना है तो बड़े स्टॉक्स में लगाया करो। देखो जैसे कुछ अच्छे पेनी स्टॉक्स भी निकलते हैं जो लगभग अपने हिसाब से भागते हैं भाई, मतलब स्टॉक का जितना रियल वैल्यू, कंपनी का जितना रियल वैल्यू, उसके हिसाब से भागना चाहिए। ट्राइडेंट देखो कंपनी भागती थी, लेकिन एक साल में दो साल में आपको कितना रिटर्न देती थी, सौ दो सौ तीन सौ परसेंट तक का रिटर्न देती थी ज़्यादा ज़्यादा। और देखो वो सच में मल्टी बैगर बन चुकी हैं। तो एक मतलब रेंज होना चाहिए। टलना प्लेटफॉर्म भी देखोगे तो लगभग आठ से नौ सौ परसेंट का रिटर्न दिया दो साल में, तो दो साल में चलेगा भाई, हज़ार परसेंट का रिटर्न दो साल में चलते हैं छोटे छोटे स्टॉक्स में। लेकिन भाई बीस तीस चालीस पचास हज़ार का परसेंट का रिटर्न मतलब कुछ समझो कि वहाँ कुछ तो गलत है। सही है, पेनी स्टॉक्स भी रिटर्न देती है, लेकिन इतना ज़्यादा रिटर्न ना कि मतलब कुछ ज़्यादा हो जाए। कोई भी चीज़ अगर ज़्यादा हो जाती है तो मैं आपको बोलूँगा वो चीज़ अच्छी नहीं होती है। बहुत सारे मल्टी बैगर अभी बन चुके हैं, मैं आपको बोलूँगा एक अवंती फीड है वो देख लो, और अवंती फीड देख सकते हो, लगभग यूपीएल देख सकते हो, वो भी लगभग जो है पचास पैसे से स्टार्ट हुआ था यूपीएल। आज देखो निफ्टी फिफ्टी का स्टॉक बन के बैठा हुआ है। लगभग लुपिन देख सकते हो, वो भी लगभग दो रुपये से स्टार्ट हुआ था, दो हज़ार रुपये को टच करके आया है। सन फार्मा भी देख सकते हो कितना छोटा स्टॉक था कहाँ, अरबिंदो फार्मा भी देख सकते हो कितना, पीआई इंडस्ट्री, बहुत सारे छोटे छोटे कंपनी ने बड़े बड़े जगहों पर आज के कल के डेट में राज कर रहे हैं, मतलब बहुत बड़ा स्टॉक्स बन चुके हैं। इसलिए बोलता हूँ छोटे स्टॉक्स खरीदना है लेकिन सोच समझ के खरीदना है, सही है। ऐसे ही मतलब आंख बंद करके पैसा मत लगाइएगा, बहुत खतरनाक हो सकता। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आप एनएससी, बीएसई, म्यूचुअल फंड कुछ भी खरीद सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं है। जो चार्जेस वगैरह हैं बहुत छोटे लगते हैं, डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंटरडे में जो हर जगह देखने को मिलता है। देखो एंजल अब एंजल वन बन चुका है, नंबर वन स्टॉक ब्रोकरेज देखने को मिला है, यहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हो बहुत ही आराम से।